हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Targetpur में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे JSSC LDC में हिंदी का सिलेबस क्या रहेगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि पहले हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत नहीं था, लेकिन अब जो है जब नया विज्ञापन आएगा तो उसमें हिंदी भी ऐड रहेगा, इंग्लिश भी ऐड ऐड रहेगा और संस्कृत भी ऐड रहेगा। तो ऐसे में मैक्सिमम जो अभ्यर्थी JSSC का जो तैयारी करते हैं, इंटर लेवल हो या मैट्रिक लेवल हो, उसमें हिंदी भाषा ही सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि हिंदी नॉर्मली सभी लोग पढ़ के समझ जाते हैं। खोरठा हो या तो नागपुरी हो, पंचपरगनिया, कुरमाली, संथाली, मुंडारी, कुछ अन्य भाषाएं जिसे सभी स्टूडेंट नहीं समझ पाते हैं, जिसके कारण एग्जाम में परेशानी होती है। लेकिन हिंदी एक ऐसा भाषा है जिसे हर कोई समझ सकता है और आसानी से पढ़ लिख सकता है और अच्छा मार्क्स भी अचीव कर सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग JSSC LDC में हिंदी का जो सिलेबस रहेगा उसको देखेंगे। अभी देखिए विज्ञापन आया नहीं है, बहुत जल्द इसी सप्ताह विज्ञापन आने की संभावना है और ऐसे में उम्मीद है कि जो अभी सिलेबस बताएंगे वही सिलेबस देखने को मिलेगा। यदि कुछ सिलेबस में फेरबदल होता है तो आगे का वीडियो में अपडेट दिया जाएगा, लेकिन अभी मान के चलिए जो सिलेबस बताएंगे यही सिलेबस रहने वाला है। जैसा कि आप लोग को पता होगा, आ तो बहुत किसी को नहीं भी पता होगा कि JSSC LDC का विज्ञापन पहले भी आ चुका है। वर्ष 2017 में आप सभी को पता है कि एक विज्ञापन निकला था पंचायत सचिव सह लिपिक। तो पंचायत सचिव के अलावा एलडीसी का भी वैकेंसी था 2017 में। तो उस समय एलडीसी और जो पंचायत सचिव का जो सिलेबस था, एक उम्मीद है कि सेम टू सेम सिलेबस इस बार का जो एलडीसी आएगा, नया विज्ञापन में जो एलडीसी आएगा, सेम टू सेम सिलेबस देखने को मिलेगा। साथ ही Targetpur को जो लंबे समय से फॉलो कर रहे हैं उन सभी को पता होगा कि इस चैनल में दो लोग काम करते हैं, एक मैं खुद सोनू गुप्ता और दूसरे जो है नंदू सर, जो आप लोग को खोरठा झारखंड जी के पढ़ाते हैं। और दोनों का चयन, हम दोनों का चयन पंचायत सचिव में हो गया है। यानी कि 2017 में जो विज्ञापन निकला था पंचायत सचिव और एलडीसी का, उसमें देखिए एलडीसी में टाइपिंग भी था और पंचायत सचिव में टाइपिंग नहीं था। पंचायत सचिव में स्किल टेस्ट था, यानी कि कंप्यूटर चालन आना चाहिए, और एलडीसी में हिंदी टाइपिंग था। आप लोग बने रहे इस चैनल में, सारा कुछ तैयारी कराया जाएगा। तो हम दोनों का चयन पंचायत सचिव में हो गया और हम दोनों ने ही टाइपिंग भी पास किया था, लेकिन फर्स्ट प्रेफरेंस हम लोग का पंचायत सचिव था, जिसके कारण हम लोग को पंचायत सचिव दिया गया। यदि हम लोग का पंचायत सचिव यानी कि पीएस में रिजल्ट नहीं होता तो एलडीसी में श्योर हो जाता, क्योंकि टाइपिंग पास है और एलडीसी में काफ़ी सीट खाली भी रह गया है। आप लोग पूरी तरह से इस चैनल पर विश्वास कर सकते हैं। यहाँ से जो भी कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। यदि आप लोग इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें। साथ ही Targetpur का एप्लीकेशन भी है, आप लोग प्ले स्टोर में जाएं और प्ले स्टोर से Targetpur का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में टेस्ट सीरीज, JSSC के सभी एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज और इसके अलावा रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा बहुत ही कम फी में। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया होगा, वहां से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप लोग को बता दें कि Targetpur Application में झारखंड जीके का एक नया क्लास शुरू हुआ है। यदि आपको लगता है कि झारखंड जीके आपका कमज़ोर है तो आप लोग Targetpur Application में झारखंड जीके का क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही कम फी में आपका तैयारी हो जाएगा। साथ ही यदि आपका तैयारी पहले से है झारखंड जीके का तो झारखंड जीके का एप्लीकेशन में टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। आप लोग इस टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज में ज्वाइन हो सकते हैं और लगातार क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही एप्लीकेशन का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे JSSC LDC का जो हिंदी सिलेबस है, साथ ही एक्साइज कांस्टेबल और JSSC CGL पर भी अगला वीडियो आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग JSSC CGL और एक्साइज पर भी वीडियो बनाने के लिए लगातार मैसेज कर रहे हैं। देखिए, JSSC LDC में जो हिंदी पेपर रहेगा उसमें 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। ध्यान रखिएगा, 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। और इसमें देखिए, यहाँ पर आपको कहानी पढ़ना है, स्टोरी, कविता पढ़ना है यानी पोएम पढ़ना है, इसके अलावा हिंदी ग्रामर पढ़ना है और इसके अलावा भी कुछ और पढ़ना है। वीडियो में बने रहें, ए टू जेड आप लोग वीडियो में बने रहें, ए टू जेड जानकारी आप सभी तक पहुंचेगा। तो देखिए, सबसे पहला जो बुक है हिंदी में, जो सबसे पहला बुक है और उस बुक का नाम है आरोह। ये जो बुक है कक्षा 12 के लिए हिंदी की पाठ्य पुस्तक, यानी कि कक्षा ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ का जो हिंदी है, एनसीईआरटी का हिंदी, याद रखिएगा एनसीईआरटी का हिंदी जो आरोह, आरोह है। और इसमें देखिए क्या क्या है। देखिए, इस बुक में कुल एक सौ तिरसठ पेज है। कुल देखिए ओरिजिनल जो एनसीईआरटी है उसमें आप लोग देख सकते हैं एक सौ तिरसठ पेज है। और इस बुक का पीडीएफ भी आप लोग को उपलब्ध करा देंगे। आप लोग जो Targetpur का टेलीग्राम है वहाँ से जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और यदि लिंक नहीं मिलता है तो कमेंट जरूर करें। देखिए, इसका हम लोग सबसे पहले विशेष सूची देखते हैं, इसमें क्या-क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले देखिए विशेष सूची में जो आता है काव्य खंड। काव्य खंड यानी कि यहाँ से आपको पोएम पढ़ना है, पोएम पढ़ना है और कविता से भी अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। कविता ज़्यादा बड़ा है नहीं, बहुत ही टूटी फूटी भाषा में आप लोग को कविता समझाया जाएगा ताकि एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा। देखिए, पहला जो राइटर है हरिवंश राय बच्चन जी, इनके द्वारा दो कविता लिखा गया और आत्मपरिचय एक गीत, दोनों पढ़ना है, आत्मपरिचय और एक गीत। आगे देखिए सेकंड में अगला जो राइटर है आलोक धनवा, और इनके द्वारा पतंग कविता लिखा गया, इसे पढ़ना है। थर्ड में देखिए कुंवर नारायण, इनके द्वारा दो कविता लिखा गया, कविता के बहाने और बात सिद्धि थी पर, यहाँ से दो कविता पढ़ना है। आगे देखिए रघुवीर सहाय, इनके द्वारा एक कविता पढ़ना है। देखिए यहाँ पर लिखा गया कैमरे में बंद अपाहिज, इसे पढ़ना है। गजानन माधव मुक्ति बोध, यहाँ पर एक कविता पढ़ना है, राइटर का नाम है गजानन माधव मुक्ति बोध, सहर्ष स्वीकारा है।
आगे देखिए सिक्स में देखिए राइटर है समरेश बहादुर सिंह, यहाँ से हम लोग को उषा कविता पढ़ना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, यहाँ से हम लोग का जो एग्जाम था पंचायत सचिव एलडीसी का, उसमें लगभग दो तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था। बादल राग याद रखिएगा, एक कविता है बादल राग, इसे पढ़ना है। साथ ही तुलसीदास के द्वारा रचित कवितावली याद रखिएगा, और लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप, ये दोनों कविता पढ़ना है। आगे देखिए फिराक गोरखपुरी, इनके द्वारा लिखा गया रुबाइयाँ याद रखिएगा, रुबाइयाँ और गजल दोनों कविता पढ़ना है। इसके अलावा उमाशंकर जोशी के द्वारा लिखा गया छोटा मेरा खेत और बगलों के पंख, दोनों कविता पढ़ना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि कुल कितना कविता पढ़ना है, एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। दो यहाँ, एक तीन, दो पाँच, छः सात, आठ, एक नौ, नौ और दो ग्यारह और दो तेरह और दो यहाँ पर है तेरह दो पंद्रह, यानी कि कुल पंद्रह कविता पढ़ना है। और कविता ज़्यादा बड़ा है नहीं, एकदम छोटा छोटा कविता है। एक दो कविता बड़ा मिलेगा लेकिन सब कविता छोटा छोटा है, आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए गद्य खंड देखेंगे, यानी कि कविता के बाद कहानी देखेंगे। कहानी में क्या क्या देखिए, महादेवी वर्मा जी द्वारा लिखा लिखा गया एक बहुत ही फेमस एक रेखा चित्र है भक्ति। देखिए यहाँ से भी दो तीन क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। पूरा जो हिंदी का सिलेबस है हंड्रेड क्वेश्चन का है, हंड्रेड क्वेश्चन में लगभग पच्चीस क्वेश्चन आपका हिंदी ग्रामर से रहेगा। इसके अलावा आपका ज़्यादा क्वेश्चन कविता सॉरी कहानी से और कविता से रहने की संभावना है। देखिए कहानी में देखिए सबसे पहले महादेवी वर्मा के द्वारा लिखा हुआ भक्ति, आगे देखिए ज्ञानेंद्र कुमार के द्वारा लिखा हुआ बाजार दर्शन, आगे देखिए धर्म धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया एक कहानी है काले मेघा पानी दे। ये आगे है फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया पहलवान की ढोलक, विष्णु खेरे के द्वारा लिखा गया चार्ली चैपलिन यानी हम सब एक कहानी का नाम है, रजिया सजाद जहीर के द्वारा लिखा गया कहानी नमक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा लिखा गया कहानी शिरीष के फूल है, और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया दो है, देखिए दो कहानी है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा, मेरी कल्पना का आदर्श समाज। तो इतना आप सभी को पढ़ना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो हिंदी का सिलेबस है JSSC LDC का, उसमें जो पहला बुक आता है आरोह, आरोह में आप लोग देखें कि कविता पढ़ना है और कहानी पढ़ना है। देखिए हिंदी सिलेबस में अगला जो बुक है उस बुक का नाम है वितान, और यहाँ से भी आप लोग को कहानी पढ़ना है। साथ ही ये जो बुक है कक्षा ट्वेल्थ यानी कि क्लास ट्वेल्थ का हिंदी बुक है। देखिए।
तो इस बुक में जो पहला कहानी है देखिए सिल्वर वेडिंग, याद रखिएगा कहानी का नाम है सिल्वर वेडिंग और इस कहानी का जो लेखक है, राइटर है मनोहर श्याम जोशी। सेकंड देखिए जूझ और राइटर है आनंद यादव। थर्ड में देखिए अतीत में दबे पांव, राइटर है ओम थानवी। और अगला जो है डायरी के पन्ने, एन ए फ्रैंक के द्वारा लिखा गया है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर चार स्टोरी है, आप लोग को पढ़ना है और थोड़ा लंबा स्टोरी है, कोई बात नहीं, आप लोग समझ जाइएगा, बहुत ही आसान भाषा में आप लोग को पढ़ाया जाएगा। आगे हम लोग सिलेबस में कुछ अन्य चीज़ें हैं उसे हम लोग देख लेते हैं। और आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे होंगे एक बुक का पेज है और इस बुक को मैंने 2017 में लिया था, शिवांगन पब्लिकेशन का बुक है, हिंदी का बुक है। उस समय मुझे ये नहीं पता था कि जो सिलेबस है पंचायत सचिव एलडीसी का जो सिलेबस है इंटर लेवल यानी कि ट्वेल्थ का हिंदी पूछा जाएगा, एनसीईआरटी का हिंदी। उस समय इतना ज्ञान नहीं था, तो मार्केट में जो बुक आया था शिवांगन पब्लिकेशन का सबसे ज़्यादा बिका था और इसी बुक से मैंने तैयारी किया था। एग्जाम देकर जब घर वापस आए तो एक दिन बाद पता चला कि जो सिलेबस था, जो सिलेबस था एलडीसी पंचायत सचिव का, वो सिलेबस ट्वेल्थ का हिंदी बुक था, एनसीईआरटी का हिंदी बुक था। यदि उस समय ये पता होता तो शायद दो तीन क्वेश्चन और सही होता, लेकिन कोई बात नहीं, जितना भी इसमें कंटेंट दिया गया था सभी कंटेंट को बहुत ही बारीकी से अध्ययन किए और इतना मार्क्स आ गया कि एग्जाम क्रैक हो गया। तो आप लोग को सिलेबस देख के डरना नहीं है, जो सिलेबस है बारीकी से अध्ययन कीजिएगा तीन महीना तो आसानी से 85 प्लस नंबर आ जाएगा और 80 प्लस जैसे ही मार्क्स आया तो आपका मेरिट में आना फिक्स है। देखिए आगे है जनसंचार माध्यम सिलेबस में और इसमें पढ़ना है रिपोर्ट, आलेख, फीचर, फीचर लेखन, कार्यालय पत्र टिप्पणी, समाचार संपादकीय। यहाँ से आपको लिखना, लिखना नहीं होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है यानी कि वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन का चार ऑप्शन रहेगा, एक आपको सही करना है। आगे देखिए हिंदी ग्रामर है, हिंदी ग्रामर पूरा पढ़ना है। यहाँ पर देखिए कुछ लिखा गया, कुछ नहीं भी लिखा गया, लेकिन संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण, कारक और समास, मुहावरा, इसके अलावा जो निबंध है, पत्र लेखन, विशेष लेखन, ये सब भी यहाँ से भी क्वेश्चन रहता है। और यहाँ पर देखिए पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, समानार्थी शब्द नहीं लिखा गया, उसे भी आपको पढ़ना है, क्योंकि हिंदी व्या-, हिंदी व्याकरण है और हिंदी व्याकरण लगभग हर टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है, कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन एग्जाम में रहेगा ही रहेगा। तो इस प्रकार से हम लोग JSSC LDC में जो हिंदी का सिलेबस है उस पर चर्चा की है। और तैयारी कैसे करना है, देखिए तैयारी जो है अभी से ही करना है। हिंदी का जो सिलेबस है ऐसा नहीं कि आप लोग एक बार बुक पढ़ दिए तो 100 में 80 प्लस क्वेश्चन सही कर दीजिएगा, नहीं होगा। हिंदी एक ऐसा, आ तो कोई भी भाषा पेपर ऐसा एक टॉपिक होता है जहां आपको लगातार प्रैक्टिस करना होगा, लगातार अभ्यास करना होगा। कहानी पढ़ पढ़ के जितना बार आप लोग कहानी पढ़िएगा उतना आपके अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। लेकिन हाँ, जितना भी सिलेबस है, चाहे वो कविता का सिलेबस हो, कहानी का हो, व्याकरण का हो, या तो अन्य जो भी सिलेबस है, लगातार आप अभ्यास करते हैं, तीन महीना लगातार आप अभ्यास करते हैं तो कहीं ना कहीं हंड्रेड क्वेश्चन में आप पचासी प्लस जरूर स्कोर कर जाइएगा। और अस्सी जैसे ही क्रॉस करते हैं तो आपका एक सीट पक्का हो जाएगा, क्योंकि हिंदी है और हिंदी में अस्सी प्लस स्कोर काफ़ी अच्छा स्कोर माना जाता है। खोरठा में नब्बे प्लस और हिंदी में अस्सी प्लस, तो मैक्सिमम स्टूडेंट हिंदी लेंगे और प्रयास करेंगे कि एट्टी प्लस लाना, एट्टी प्लस ला, एट्टी प्लस जैसे ही आएगा आप एक सीट कंफर्म कर दीजिएगा। बशर्ते आप जो अगला जो पेपर है जीएस पेपर, उसमें भी अच्छा स्कोर होना चाहिए। और जो लैंग्वेज पेपर है, जीएस पेपर है, दोनों में अच्छा मार्क्स आ जाने के बाद आपका जो जब रिजल्ट बनेगा उसके बाद भी एक एग्जाम है जिसे हम लोग टाइपिंग कहते हैं, हिंदी टाइपिंग। हिंदी टाइपिंग यहाँ पास करना होगा। पच्चीस वर्ड पर मिनट है। टाइपिंग पर एक सेपरेट वीडियो अगर आगे बनाएंगे, क्योंकि इसी वीडियो में टाइपिंग का बात करना कहीं ना कहीं होच-पोच हो जाएगा। अभी आप लोग इस वीडियो में देखें कि इस हिंदी का सिलेबस क्या है। तो अगला जब भी वीडियो डालें प्रयास करेंगे कि टाइपिंग पर वीडियो बनाएं, कैसे आपको टाइपिंग करना है और अभी से करना है कि कब से करना है, ए टू जेड जानकारी उस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप लोग इस चैनल में नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही Targetpur का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिएगा। इस एप्लीकेशन में कंप्लीट तैयारी कराया जाएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।